नमस्कार, मैं हूं पल्लवी सिंह और आप देख रहे हैं Aaryaa News. बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान लाखों लोगों के दिलों पर राज करते हैं और पिछले कुछ समय से वो सिल्वर स्क्रीन पर दिखाई ही नहीं दिए, लेकिन अब जल्द ही उनके फैंस का ये इंतजार खत्म होने वाला है। कई बड़े अभिनेताओं की तरह किंग खान भी जल्द ही डिजिटल प्लेटफॉर्म पर दिखाई देंगे। शाहरुख खान और उनके दोस्त फिल्म निर्माता करण जौहर ने अपनी सोशल मीडिया अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें उनके डिजिटल डेब्यू की ओर इशारा किया गया है। बताते चलें कि इस वीडियो क्लिप में शाहरुख खान के घर के आगे खूब भीड़ दिखाई दे रही है और शाहरुख खान अपने स्टाइल में ही उनकी तरफ वेव करते हुए साथ खड़े हुए हैं। और एक शख्स पूछता है कि क्या इतने फैंस कभी किसी ने घर के सामने आते हैं? क्या वो कहते हैं कि अभी तक तो नहीं देखा, लेकिन आगे का कुछ कह नहीं सकते। इस पर शाहरुख खान इसका मतलब पूछते हैं तो वो कहता है कि सारे स्टार्स डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर शो और मूवी करते हैं और आप नहीं। इन दिनों वो फिल्म पठान की शूटिंग के लिए बिजी हैं, लेकिन अब कहा यह जा रहा है कि शाहरुख खान ने कुछ नए प्रोजेक्ट्स भी साइन कर दिए हैं। हालांकि इस वीडियो में इस तरह की कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन आपको बता दें कि बॉलीवुड हंगामा की खबर के मुताबिक शाहरुख खान ने डिज्नी प्लस हॉटस्टार की एक वेब सीरीज के लिए अपनी हामी भर दी है। हालांकि ये सीरीज कैसी होगी इसके बारे में खुलासा नहीं किया गया है। इस वीडियो को करण जौहर ने सबसे पहले शेयर किया, जिसके साथ उन्होंने कैप्शन में यह भी लिखा, कभी सोचा नहीं था कि ये दिन देखूंगा जब बॉलीवुड के बादशाह भी फोमो महसूस करेंगे। अब मैंने सब कुछ देख लिया है। इसके बाद शाहरुख खान ने भी इस वीडियो को शेयर किया और लिखा, पिक्चर तो अभी बाकी है मेरे दोस्त। और बॉलीवुड की अपकमिंग फिल्म आरआरआर की रिलीज डेट एक बार फिर से टाल दी गई है। इस फिल्म में रामचरण जूनियर, एनटीआर, अजय देवगन और आलिया भट्ट नजर आने वाले हैं। निर्देशक आपको बता दें कि दर्शक भी अब इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फिल्म की रिलीज डेट टल जाने के बाद बड़ी वजह भी सामने आई है। दरअसल कुछ ही समय पहले फिल्म की रिलीज डेट सामने आई थी। उस समय कहा यह जा रहा था कि फिल्म 13 अक्टूबर 2021 को थिएटर्स में रिलीज होगी, लेकिन अब फिल्म के सोशल मीडिया पेज से इस बारे में जानकारी दी गई है। बताया यह गया है कि ये फिल्म अब अक्टूबर में रिलीज नहीं होगी और इसकी वजह कोरोना महामारी है। Twitter पर एक ट्वीट में यह भी कहा गया कि पोस्ट प्रोडक्शन करीब खत्म हो चुका है और अक्टूबर में फिल्म रिलीज की जा सके इसकी तैयारी भी की गई, लेकिन हम फिल्म की रिलीज को आगे बढ़ा रहे हैं। अभी हमने कोई नई तारीख का ऐलान भी नहीं कर सकते क्योंकि थिएटर्स पूरी तरह से खुले हैं। हम फिल्म को जल्द से जल्द रिलीज करेंगे। हम थिएटर्स के खुलने का इंतजार कर रहे हैं। साथ ही आपको बताते चलें कि फिल्म में रामचरण के कैरेक्टर का नाम अल्लूरी सीता रामाराजू है और आलिया भट्ट का नाम सीता होगा। फिल्म साउथ लैंग्वेज में और इसके अलावा हिंदी लैंग्वेज में भी रिलीज की जाएगी। दर्शकों को इस फिल्म का लंबे समय से इंतजार था। साथ ही आपको बता दें कि अब इस दूसरी बार जब इस फिल्म की रिलीज डेट टाल दी गई है, हालांकि फिल्म के जो निर्माता हैं उनकी उम्मीद है कि इस फिल्म को जल्द ही थिएटर्स में रिलीज किया जाएगा।
और अब ये खबर इंटरनेशनल फैंस के लिए, तो बता दें कि फेमस सिंगर जस्टिन बीबर अब MTV music video awards में इस बार आर्टिस्ट ऑफ द ईयर का खिताब जीत चुके हैं और फिर से एक बार फैंस को एक धमाकेदार परफॉर्मेंस का तोहफा दिया गया। इसके अलावा जस्टिन बीबर ने बेस्ट पॉप सॉन्ग का अवार्ड भी कब्जाया है। बताते चलें कि जस्टिन को अपने गाने गिव ऑन फॉर पीच के लिए खिताब मिला है। दरअसल पिछले छह सालों में ये जस्टिन की पहली परफॉर्मेंस थी और इसके अलावा जस्टिन बीबर अभी भी कई खिताबों की दावेदारी की दौड़ में शामिल है। Justin Bieber video of the year for pop star के खिताब के लिए भी अपनी रेस में है। और बताते चलें कि अपने बेंचमार्क आउटफिट, स्पोर्टी बैग और क्लोथ्स के साथ हुडी में वो अवार्ड शो में पहुंचे, जहां जस्टिन बीबर ने इस सम्मान के लिए आभार जताया। साथ ही अपनी पत्नी हेली को भी सपोर्ट करने के लिए शुक्रिया किया। शो के दौरान अपनी अवार्ड स्पीच में जस्टिन बीबर ने कहा है कि जैसा कि हम जानते हैं, दुनिया में इस वक्त काफी कुछ चल रहा है। हम कोविड संकट के मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं और इस दौर में संगीत ही एक ऐसा माध्यम है जो लोगों को एक साथ जोड़ता है और सुकून देता है। और famous pop star Britney Spears ने अपने बॉयफ्रेंड सैम असगरी के साथ सगाई कर ली है। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर कर इस बारे में जानकारी दी और इस वीडियो में ब्रिटनी स्पीयर्स एक डायमंड रिंग पहने नजर आ रही है। सोशल मीडिया पर उनका ये वीडियो तेजी के साथ वायरल भी हो रहा है। और आपको बताते चले कि ब्रिटनी स्पीयर्स ने वीडियो इंस्टाग्राम पर शेयर किया है, जिसमें सैम असगरी उन्हें किस करते हुए भी नजर आए। बताते चलें कि सैम असगरी ने भी इंस्टाग्राम पर ब्रिटनी के हाथ में रिंग पहने हुए एक तस्वीर को शेयर किया। ब्रिटनी और सैम की मुलाकात साल 2016 में एक म्यूजिक वीडियो स्लम्बर पार्टी के दौरान शूट की गई थी। और साथ ही आपको बता दें कि इसके बाद से ही इन दोनों के बीच मुलाकातें बढ़ी और फिर दोस्ती प्यार में बदल गई। ब्रिटनी स्पीयर्स और सैम को अक्सर एक दूसरे के साथ स्पॉट भी किया जाता रहा और उनके फैंस भी इस खास दिन का इंतजार कर रहे थे। गौरतलब है कि ब्रिटनी की ये पहली शादी नहीं है। इससे पहले उन्होंने रैपर केविन फेडरलिन से शादी कर ली थी, जिसके साथ उनके दो बच्चे भी हैं। हालांकि दोनों के बीच तलाक हो गया था और इसके बाद अब ब्रिटनी ने अमेरिकी एक्टर और कॉमेडियन जैसन अलेक्जेंडर से शादी की थी। ब्रिटनी की ये शादी रिकॉर्ड 55 घंटे में ही टूट गई थी। और अब आपको बता दें कि अब उनका नाम सैम असगरी के साथ जोड़ा गया है। दोनों लंबे समय से एक दूसरे को डेट कर रहे थे। सोशल मीडिया पर भी उनको लेकर खूब चर्चाएं हो रही थी और अब आखिरकार इस खूबसूरत कपल ने सगाई कर ली है।
बॉलीवुड एक्ट्रेस करीना कपूर खान और सैफ अली खान ने हाल ही में अपने बेटे तैमूर के साथ गणेश चतुर्थी सेलिब्रेट किया। इस दौरान तीनों बहुत ही सिंपल और एलिगेंट लुक में नजर आए थे। तो वहीं करीना ने इस सेलिब्रेशन के लिए पैजामा लुक कैरी किया, जिसकी हर तरफ चर्चा हो रही है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि करीना का ये सिंपल लुक भी बहुत ही कीमती है? दरअसल हाल ही में करीना ने अपने Instragram पर गणेश चतुर्थी की कुछ तस्वीरें शेयर की थी। इसके कैप्शन में उन्होंने ये भी लिखा कि गणेश चतुर्थी को मेरे जीवन के प्यार और टिम टिम की प्यारी छोटी मीठी गणपति के साथ मनाना है। तस्वीरों में नवाब फैमिली भगवान गणेश से प्रार्थना करते हुए नजर आ रहे हैं। इसमें करीना ने तैमूर की मिट्टी के गणपति की भी एक झलक दिखाई थी। लेकिन इन तस्वीरों में फैंस को सबसे ज्यादा ध्यान जिसने खींचा वो था करीना का पहना हुआ आउटफिट, जो कि आपको बता दें कि वो क्वाड लॉन्जवेयर का पजामा सेट लेवल और डेनियन का है, जो कि करीना का फेवरेट है। अगर आप भी इस लेमन येलो पजामा सेट को अपने वार्डरोब में शामिल करना चाहते हैं तो आपको बता दें कि इसकी कीमत करीब तीन हजार नौ सौ पचास रुपए है। अब बॉलीवुड एक्टर श्रेयस तलपड़े इन दिनों बप्पा की भक्ति में लीन हो चुके हैं। श्रेयस ने करीब सात साल के बाद अपने घर में गणपति बप्पा की स्थापना की है और एक्टर बप्पा के घर आने से काफी खुश नजर आए। बप्पा के स्वागत की तैयारियों में श्रेयस के साथ उनकी पत्नी दीप्ति ने भी खूब सहयोग दिया। इसकी झलकियां उन्होंने सोशल मीडिया पर फैंस के साथ शेयर की। श्रेयस ने अपने Instragram अकाउंट पर बप्पा की और अपनी पत्नी दीप्ति के साथ अपनी एक फोटो पोस्ट की है और लिखा है, बप्पा सात साल के बाद घर वापस आए हैं, इससे ज्यादा खुश मैं और किसी चीज से नहीं हो सकता और मैं इसीलिए भी ज्यादा खुश हूं क्योंकि मेरे अलावा साथ में खड़ी ये महिला मेरी पत्नी है। गणपति बप्पा के लिए सब कुछ खुद करना पसंद करते हैं वो। साथ ही आपको बता दें कि सजावट से लेकर बप्पा के लिए भोजन तक और अंतराल कर। खैर ये आपको बताते चलें कि आज के लिए गणपति बप्पा को घर लाकर श्रेयस काफी खुश नजर आए। साथ ही उन्होंने सफलता और मानसिक शांति के लिए भी बप्पा से प्रार्थना की और गणपति बप्पा मोरया हैशटैग हैप्पी गणेश ने पोस्ट किया। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वो इस बात का जल्द ही खुलासा करेंगे कि वो बप्पा को सात साल तक अपने घर क्यों नहीं ला सके। तस्वीरों में श्रेयस अपनी पत्नी के साथ पूरे ट्रेडिशनल लुक में नजर आ रहे हैं और बप्पा के आने की खुशी उनके चेहरे पर साफ झलक रही है। अगली खबर क्रिकेट लवर्स के लिए है। तो बता दें कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद अब रोहित शर्मा के वनडे और टी ट्वेंटी के कप्तान बनने की चर्चा शुरू हो गई है। वर्तमान कप्तान विराट कोहली बल्लेबाजी पर फोकस करने के लिए अब टी ट्वेंटी और वनडे क्रिकेट की कप्तानी रोहित शर्मा को सौंप सकते हैं।
साथ ही आपको बता दें कि बीसीसीआई सूत्रों के हवाले से कहा जा रहा है कि वर्ल्ड कप के बाद कोहली कप्तानी छोड़कर अपनी बल्लेबाजी पर ज्यादा फोकस करेंगे। खबर के मुताबिक अब कोहली ने इसको लेकर टीम मैनेजमेंट के साथ ही रोहित से बातचीत की और कोहली अपनी बल्लेबाजी पर फोकस करना चाहते हैं, इसकी घोषणा की है। ऐसे में वो ये भी कह रहे हैं कि धोनी के नक्श कदम पर अब वो चलना चाहते हैं। धोनी ने भी बल्लेबाजी पर फोकस करने के लिए टेस्ट की कप्तानी कोहली को सौंपी थी और अब कोहली भी ऐसा ही करने जा रहे हैं और उन्होंने इसके लिए रोहित के साथ कप्तानी की जिम्मेदारी बांटने का फैसला कर लिया है। तीनों ही फॉर्मेट में कप्तानी के दबाव के चलते विराट कोहली की बल्लेबाजी पर खासा असर पड़ा। साथ ही आपको बताते चलें कि कोहली ने अपनी टेस्ट में अपना आखिरी शतक 2019 नवंबर में बनाया था। कोहली को भी लगता है कि सभी फॉर्मेट में उनकी बल्लेबाजी को बेहतर बनाने के लिए उस पर फोकस करने की ज्यादा जरूरत है। तो वहीं 2022 और 2023 के बीच टीम इंडिया को दो वर्ल्ड कप, वनडे और टी ट्वेंटी भी खेलने हैं। ऐसे में उनके लिए और टीम इंडिया के लिए यह भी जरूरी है कि वो अपनी बल्लेबाजी पर ज्यादा फोकस करें। कोहली भी ये मान रहे हैं कि तीनों फॉर्मेट की कप्तानी की जिम्मेदारी उनकी बल्लेबाजी पर भारी पड़ रही है। और इसी के बाद वापस लौटते हैं बॉलीवुड गलियारों की तरफ और आपको बता दें कि दिवंगत एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद अब एक्ट्रेस रिया चक्रवर्ती अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस लौट रही है। रिया सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव हो चुकी हैं और हाल ही में उन्होंने अपनी एक बहुत ही ज्यादा ग्लैमरस तस्वीरें फैंस के साथ शेयर की, जिसमें वो ब्लैक कलर की एक ड्रेस पहने हुए पोज देती नजर आई। और रिया ने यह तस्वीर Instragram पर शेयर भी की है, जिसमें वो एक सिजलिंग अवतार में अपने हुस्न के जलवे बखेरती नजर आ रही हैं। तस्वीरों में रिया चक्रवर्ती ने ब्लैक कलर की एक ब्रालेट पहनी है और इसके साथ ही उन्होंने नेट का एक टॉप और मैचिंग के पैंट कैरी की है। रिया चक्रवर्ती की इस तस्वीरें फैंस के लिए एक ट्रीट की तरह सामने आई हैं। फैंस ने तो ढेरों कमेंट भी किए और साथ ही उनके कई सितारों ने भी उनकी तारीफ की है। शिवानी दांडेकर, अनुष्का रंजन और अनुष्का दांडेकर ने भी रिया की तस्वीरों पर कमेंट किया और रिया की इन तस्वीरों पर अभी तक लाखों लाइक्स भी आ चुके हैं। तो वहीं इससे पहले रिया ने एक पोस्ट शेयर की थी जिसमें उन्होंने लिखा था कि सोशल मीडिया पर बिना सोचे समझे स्क्रॉल करने से वास्तविक जीवन में अलगाव आ जाता है। वास्तविक जीवन में अलगाव इसी की वजह से नीरस और उबाऊ बना देता है। अपना जीवन जिए, आपका जीवन ये नहीं है, ये आपके चारों ओर है। और टॉलीवुड के फेमस एक्टर सई धर्म तेज उनके एक्सीडेंट के मामले में अब पुलिस ने एक बयान जारी कर दिया है। पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया कि एक्सीडेंट के समय एक्टर बाइक को 75 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चला रहे थे, जिसके बाद यह हादसा हो गया।
सुपरस्टार चिरंजीवी के भतीजे साई धर्म तेज का बीते शुक्रवार को रोड एक्सीडेंट हुआ था। बताते चलें, फिलहाल हॉस्पिटल में वो एडमिट हैं और उनकी हालत अभी स्थिर बताई जा रही है। हालांकि मामले की जांच कर रही साइबराबाद पुलिस ने बताया है कि एक्सीडेंट के समय एक्टर बाइक की स्पीड काफी ज्यादा थी और वो बाइक पर अपना नियंत्रण नहीं रख पाए। ऐसे में पुलिस ने कहा कि अगर उन्हें बाइक पर नियंत्रण रखा होता तो आज वो सुरक्षित होते। पुलिस को सीसीटीवी फुटेज भी मिला है, जिससे पता चला है कि बाइक दुर्घटना स्थल के करीब 75 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से चलाई जा रही थी। पुलिस ने आगे ये भी बताया कि एक्सीडेंट के समय एक्टर ने हेलमेट भी ठीक से नहीं पहना था। पुलिस ने उन पर मोटर वाहन अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है। साथ ही अपोलो हॉस्पिटल के डॉक्टरों का कहना है कि एक्टर की आंख के पास और सीने में और पेट में भी चोट आई है। हालांकि अब वो खतरे से बाहर हैं, लेकिन इस घटना के बाद अब साई धर्म तेज की टीम की ओर से एक बयान जारी किया गया, जिसमें टीम ने कहा है कि साई धर्म तेज बिल्कुल ठीक है और अब वो रिकवर भी कर रहे हैं, घबराने की कोई बात नहीं है। ऐसे में अस्पताल में उनकी उचित देखभाल की जा रही है। और बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार की मां के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें सांत्वना दी है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर एक्टर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद कहा। अक्षय ने 8 सितंबर को अपनी मां अरुणा भाटिया को खो दिया था। अक्षय ने रविवार को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पीएम मोदी का एक शोक संदेश डाला और कैप्शन दिया, मां के निधन पर शोक संदेशों से विनम्र सभी का धन्यवाद। मेरे और मेरे दिवंगत माता-पिता के लिए समय निकालने और गर्मजोशी की भावनाओं को व्यक्त करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री का आभारी हूं। ये सुकून देने वाले शब्द हमेशा मेरे साथ रहेंगे। जय अम्बे। पत्र में पीएम मोदी ने एक्टर के नुकसान पर दुख व्यक्त किया और देश के सबसे प्रसिद्ध एक्टर्स में से एक बनकर अपनी मां को गौरवान्वित करने के लिए उनकी प्रशंसा भी की है। इससे पहले अक्षय ने अपनी मां की मौत के बारे में लोगों को अवगत कराया था। उन्होंने ट्वीट कर लिखा था कि वो मेरी सब कुछ थी। आज मैं ऐसा असहनीय दर्द महसूस कर रहा हूं जिसे बता नहीं सकता। मेरी मां श्रीमती अरुणा भाटिया आज सुबह शांतिपूर्वक इस दुनिया को अलविदा कहकर चली गई। मैं और मेरा परिवार बहुत ही दुखद घड़ी से गुजर रहे हैं। मैं आप सभी के प्रेयर्स का सम्मान करता हूं। ओम शांति।